सभी मित्रों को नमस्कार। और जैसा कि आप सभी जानते हो, हम आपके लिए एक नए विषय के साथ प्रस्तुत होते हैं। तो आज भी हम N T A U G C NET 2022 और 21 में भी यह वीडियो बहुत लाभदायक होगी और इसमें हम अभिनंदन ग्रंथ पर चर्चा करेंगे, जिसमें से हर वर्ष एक या दो प्रश्न पूछे जाते हैं। तो हिंदी साहित्य का यह विषय रहेगा अभिनंदन ग्रंथ। इसमें हमने हिंदी साहित्य में जो अभिनंदन ग्रंथ पुरस्कार मिले हैं या अभिनंदन ग्रंथ हैं जो हिंदी साहित्य में हैं, उनकी चर्चा हमने इसमें की है और जो कि सभी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण है। तो आइए शुरू करते हैं इस प्यारी सी वीडियो को। अभिनंदन ग्रंथ। तो जिन महापुरुषों ने साहित्य, राजनीति आदि क्षेत्रों में विशिष्ट विशिष्टता प्राप्त की, उनकी स्मृति को सुरक्षित रखने तथा उनके क्रियाकलापों से लोगों को परिचित कराने हेतु इन अभिनंदन ग्रंथों का प्रकाशन आजकल किया जाने लगा है। वंदनीय व्यक्ति का गुणस्तवन करने के साथ साथ उनके गुणों को जनमानस में संस्कार रूप में प्रतिष्ठ प्रतिष्ठित करने का उद्देश्य लेकर इन ग्रंथों की रचना जो है वो की जाती है। तो जिन महापुरुषों ने साहित्य, राजनीति आदि क्षेत्रों में विशिष्टता प्राप्त की है, उनकी स्मृतियों को सुरक्षित रखने तथा उनके क्रियाकलापों से लोगों को परिचित कराने हेतु इन अभिनंदन ग्रंथों का प्रकाशन किया गया। और जो वंदनीय व्यक्ति का गुण स्तवन करने के साथ साथ उनके गुणों को जनमानस में संस्कार रूप में प्रतिष्ठित करने का उद्देश्य लेकर इन ग्रंथों की जो है रचना की जाती है। तो यह आपकी समझ में आया होगा। वीडियो को एक या दो बार देख लेना, आपकी पूरी समझ में आएगा ठीक प्रकार से। चलिए अब अगले बिंदु पर चर्चा करते हैं। और अगला बिंदु है हमारा, प्राय तीन प्रकार से अभिनंदन ग्रंथ प्रकाशित हुए हैं।
तो तीन प्रकार से जो है यह अभिनंदन ग्रंथ प्रकाशित हुए हैं। तो पहला जो है साहित्यकारों से संबंधित अभिनंदन ग्रंथ, और दूसरा स्वाधीनता संग्राम के सेनानियों एवं राजनीतिक के अभिनंदन ग्रंथ, और नंबर तीसरा है धर्म दर्शन धर्म दर्शन संस्कृति के क्षेत्र से संबंधित महापुरुषों के अभिनंदन ग्रंथ। तो हिंदी के प्रमुख अभिनंदन ग्रंथों का विवरण इस प्रकार है, जो कि हम आगे चर्चा करेंगे। तो तीन प्रकार से जो है अभिनंदन ग्रंथ प्रकाशित हुए हैं। कौन कौन से? साहित्यकारों से संबंधित अभिनंदन ग्रंथ और स्वाधीनता संग्राम के सेनानियों एवं राजनीतिक के अभिनंदन ग्रंथ, और नंबर तीसरा है धर्म दर्शन संस्कृति के क्षेत्र से संबंधित महापुरुषों के अभिनंदन ग्रंथ। तो यह तीन प्रकार से अभिनंदन ग्रंथों की रचना हुई है। तो आइए अब हम उन ग्रंथों की चर्चा करेंगे। तो जो पहला अभिनंदन ग्रंथ है वह नेहरू अभिनंदन ग्रंथ है, और जिसकी रचना उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में की गई। नेहरू अभिनंदन ग्रंथ की रचना उन्नीस सौ उनचास में की गई। दूसरा है बाल मुकुंद गुप्त स्मृति ग्रंथ, यह 1950 ईस्वी में इसकी रचना हुई। और नंबर तीसरा है महाकवि निराला अभिनंदन ग्रंथ, जो कि उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में प्रकाशित हुआ। और नंबर चार है कन्हैया लाल पद्दोदार अभिनंदन ग्रंथ, जिसकी रचना उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में ही हुई। और नंबर पाँच है सेठ गोविंद दास अभिनंदन ग्रंथ, जिसकी रचना उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में हुई। और नंबर छः है राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त अभिनंदन ग्रंथ, और जिसकी रचना उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में हुई। तो पहला कौन सा है? नेहरू अभिनंदन ग्रंथ, जिसकी उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में रचना हुई। दूसरा बाल मुकुंद गुप्त स्मृति ग्रंथ 1950 ईस्वी में। तीसरा महाकवि निराला अभिनंदन ग्रंथ उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में। कन्हैया लाल पद्दोदार अभिनंदन ग्रंथ उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में। और पांचवा सेठ गोविंद दास अभिनंदन ग्रंथ उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में। और नंबर छः है राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त अभिनंदन ग्रंथ, जिसकी रचना उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी यानी 1959 में हुई।
और आगे हम और अभिनंदन ग्रंथों की चर्चा करेंगे। तो आइए आगे चलते हैं। इसको आप याद कर लेना, परीक्षा की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। किसी भी परीक्षा में इसमें से प्रश्न पूछे जा सकते हैं और पूछे भी जा चुके हैं, तो इनको आपको याद रखना है। और वैसे भी जनरल नॉलेज के तौर पर यह हमको याद होने चाहिए। चलिए, सातवां है राजऋषि पुरुषोत्तम दास टंडन अभिनंदन ग्रंथ, जो कि उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में, सॉरी, उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में प्रकाशित हुआ। और नंबर आठ है किशोरी दास वाजपेयी अभिनंदन ग्रंथ, जो कि उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में प्रकाशित हुआ। और नंबर नौ है महादेवी वर्मा अभिनंदन ग्रंथ, जो कि उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में प्रकाशित हुआ। दस है डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी अभिनंदन ग्रंथ उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी। और ग्यारह है रविशंकर शुक्ल अभिनंदन ग्रंथ उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी। तो यह आपको याद रखना है। चलिए एक बार और अध्ययन कर लेते हैं इसका। तो सातवें पर है राजऋषि पुरुषोत्तम दास टंडन अभिनंदन ग्रंथ उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी। आठवां किशोरी दास वाजपेयी अभिनंदन ग्रंथ उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी। नौवां है महादेवी वर्मा अभिनंदन ग्रंथ उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी। और दसवां है डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी अभिनंदन ग्रंथ उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी। और ग्यारह रविशंकर शुक्ल अभिनंदन ग्रंथ उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी। ठीक है, तो यह आपको याद रखना है। चलिए अगले बिंदु पर चर्चा करते हैं। तो अगला बिंदु है हमारा नंबर बारह, गोपीनाथ कविराज अभिनंदन ग्रंथ उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी। तेरह है सोहनलाल द्विवेदी अभिनंदन ग्रंथ उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी और उनहत्तर ईस्वी, उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी सोहनलाल द्विवेदी अभिनंदन ग्रंथ उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी। नंबर चौदह बाबू गुलाब राय स्मृति ग्रंथ उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी। और पंद्रहवा है बनारसी दास चतुर्वेदी अभिनंदन ग्रंथ उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी। तो यह पंद्रह जो हैं अभिनंदन ग्रंथ हैं। एक बार और इसकी चर्चा कर लेते हैं। तो गोपीनाथ कविराज अभिनंदन ग्रंथ उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी, सोहनलाल द्विवेदी अभिनंदन ग्रंथ उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी, बाबू गुलाब राय स्मृति ग्रंथ 1970 ईस्वी और बनारसी दास चतुर्वेदी अभिनंदन ग्रंथ उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी। तो यह सारे बिंदु आपको याद रखने हैं। चलिए अब और आगे चलते हैं और और ज़्यादा अध्ययन करते हैं।
उससे पहले मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूँ कि अगर हम आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक व शेयर करें। दोस्तों, हम बड़ी मेहनत से आपके लिए वीडियो बनाते हैं तो आपका ये भी फ़र्ज़ बनता है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और आगे आपकी मर्ज़ी है दोस्तों। चलिए अगले बिंदु पर चर्चा करते हैं। और यह जो बारह अभिनंदन ग्रंथ हैं, इनमें से परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते हैं तो आपको इसको याद रखना है। तो हम यहीं पर अपनी अध्याय को, अपनी वीडियो को समाप्त करते हैं और आपसे आज्ञा चाहते हैं। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।